रविवार को आयोजित किए गए राजद के धरना मामले पर निशाना साधते हुए बिहार के उप मुख्यमंत्री samrat choudhary ने साफ कहा है कि राजद को पंद्रह साल के शासनकाल में आरक्षण का मुद्दा क्यों नहीं दिखाई दिया। तो वहीं samrat choudhary ने साफ किया है कि वर्ष दो हज़ार पच्चीस में होने वाले बिहार विधानसभा चुनाव के बाद का सम्राट कौन होगा, यह जनता तय करेगी।
ये पंद्रह साल तक लालू जी सत्ता में रहे, एक व्यक्ति को आरक्षण नहीं दिया। सिर्फ वो अपने परिवार के लिए आरक्षण की व्यवस्था करते हैं। पूरे प्रदेश की चिंता कभी लालू प्रसाद जी के परिवार को नहीं।
यात्रा पे जा रहे हैं, यात्रा पे जा रहे हैं।
यात्रा पे जा रहे हैं।
बिहार की जनता मालिक है और बिहार का सच्चा सेवक कौन होगा ये जनता तय करेगी। जो लोग जाति के जहर के लहर के कहर से बिहार को प्रभावित करते हैं, राजनीति में भी जातीय चश्मा पहन करके राजनीति को गंदा करते हैं और पूरे बिहार के अंदर विकास की गति में भ्रष्टाचार बढ़ाते हैं, अपराधियों को मनोबल बढ़ाते हैं, वो यात्रा करें या प्रवास करें, जनता जानती है ये अपना विकास करेगा, अपने परिवार के उत्थान और कल्याण के लिए, राजनीतिक जमींदारी बढ़ाने के लिए ये सारा खेल और नाटक कर रहे हैं।
पच्चीस में सत्ता से आप लोगों को बेदखल कर देंगे।
जननायक कर्पूरी ठाकुर जी को अपमानित करने वाला कौन व्यक्ति है? जननायक कर्पूरी ठाकुर ईमानदारी के साथ अभाव में भी अपना प्रभाव को छोड़ करके गए।
आप हट ना जाए, पीछे हटिए ना।
ये दोहरी राजनीति बिहार में बंद होनी चाहिए। जो व्यक्ति के करनी कथनी में समरूपता नहीं है वह मानसिकता अब नहीं चलेगा राजनीति में।
तो वहीं दरोगा राय पथ जयंती समारोह में पहुंचे बिहार के उप मुख्यमंत्री vijay sinha ने भी tejashwi yadav पर जमकर निशाना साधा है। Neeraj Tripathi, news twenty four, Patna.